hello friends, मैं sarita chhattisgarh से, मेरे channel में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, video में लास्ट तक बने रहिएगा और पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लीजिएगा फ्रेंड्स। तो आज बात करेंगे गुलाब के पौधे के बारे में। तो गुलाब के पौधे में हम chaipati का उपयोग कैसे करें ये बताएँगे और उसके लाभ भी बताएँगे। तो फ्रेंड्स, chaipati का उपयोग करने से आपके पौधे के जो फ्लावर्स आएँगे वो बड़े हो जाते हैं, बड़े-बड़े फ्लावर आएँगे और जो पत्तियां होती हैं वह भी हरी भरी रहती हैं, बहुत ही सुंदर और हेल्दी होते हैं। तो आप इसका इस्तेमाल पंद्रह दिन में, बीस दिन में इस प्रकार से करेंगे तो आपके पौधे हरे भरे और स्वस्थ रहेंगे। तो फ्रेंड्स, chaipati का इस्तेमाल आप अब आसानी से कर सकते हैं। जैसे कि आपके किचन में chaipati का यूज होता ही है, जैसे कि चाय तो सबके यहाँ बनता है। तो आप chaipati जब यूज़ कर लेते हैं तो उसे अच्छी तरह से छान करके पानी से अच्छी तरह से के धो लें। धोने के बाद उसको धूप में अच्छी तरीके से सुखा लें। नमी नहीं होनी चाहिए फ्रेंड्स यूज की हुई chaipati में। और सुखा करके फिर आप गमलों को देने से पहले सारी मिट्टी का गुड़ाई कर लें। उसके बाद में गमले की साइज़ देख करके, अगर गमले का साइज़ छोटा है तो दो चम्मच डाल दीजिए और गमलों की साइज़ अगर बड़ी है तो तीन चम्मच, चार चम्मच इस प्रकार से आप डाल सकते हैं। और डालने से पहले गुड़ाई ज़रूर कर लें फ्रेंड्स। गुड़ाई करने से जो है इसके जो फ़ायदे हैं वो जड़ों तक पहुंचेगा और असर भी आपको दिखेगा। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। और फ्रेश chaipati का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेश chaipati को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका लिक्विड भी बना करके डाल सकते हैं, पानी में घोल करके डाल सकते हैं। आप एक लीटर पानी में तीन चार चम्मच chaipati घोल लीजिए और थोड़ी-थोड़ी सारे आपके गुलाब के पौधों में डाल सकते हैं। तो इस प्रकार से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद में आप देखेंगे कि पौधों की साइन ही अलग रहती है और जो फ्लावर्स के साइज़ हैं वो भी बड़े-बड़े होते हैं। तो इस तरीके से इस्तेमाल हो सकता है फ्रेंड्स। और जो यूज की हुई chaipati है उसका तो कंपोस्ट भी बहुत ही अच्छा बनता है। आप कंपोस्ट बनाइए उसका और सुखा करके उसका इस्तेमाल गुलाब में भी कीजिएगा। तो आपका इस्तेमाल किया हुआ जो chaipati है वो भी वेस्ट नहीं होगा और पौधों में भी उसके फ़ायदे आपको नज़र आएंगे। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर इस्तेमाल करें chaipati को अपने पौधों में। और जब आप इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तब आपको अपने पौधे में नई ग्रोथ, नई साइन और फूलों का जो साइज़ है वो आपको बड़ा दिखने लगेगा। तो इस तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। और मैं तो हमेशा ही पंद्रह दिन बीस दिन में अपने पौधों में डालती ही रहती हूँ, क्योंकि चाय तो बनती ही है और अच्छी तरीके से उसको सुखा करके मैं इस्तेमाल करती हूँ। और जो यूज की हुई chaipati है फ्रेंड्स, उसमें दूध रहता है, शक्कर रहता है, तो अच्छी तरीके से आप उसे धोएं ज़रूर और सुखाएं ज़रूर उसको, नहीं तो गुलाब के पौधे में फंगस का डर रहता है। तो आप यूज की हुई chaipati को अच्छी तरीके से साफ़ सुथरा करके और धूप में सुखा कर ही डालें। और अगर उसको नहीं डालना चाहते हैं तो फ्रेश chaipati जो होती है उसका भी आप डाल सकते हैं उसको। उसके बाद में पौधों की ग्रोथ आप देखिएगा बहुत ही अच्छी होती है। और सिर्फ गुलाब में ही नहीं, आप गुड़हल के पौधों में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और फ्लावर्स बड़े-बड़े आएंगे और पत्ते जो हैं हरे भरे रहेंगे। देखिए कितने बड़े-बड़े फ्लावर्स आए हुए हैं इसमें। और सारे पौधे जो मेरे हैं वो तीन साल चार साल पुराने पौधे हैं और इसी तरीके से ये चल रहे हैं। तो मैं chaipati के खाद का इस्तेमाल अपने पौधों में करती हूँ फ्रेंड्स। देखिए बहुत ही सुंदर हरे भरे। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।